हेलो मैं क्रेटिव और अमेजिंग लर्नर्स और आपसे बहुत अच्छे होंगे आई विश कि आपकी स्टेडी भी बहुत अच्छी चल रही होंगी आज मैं आपके साथ डिसकस करने वाली हूं इंडिया में यह फर्स्ट एक्जाम हुआ है अभी तक जो कंड़क कराया गया ग पेपर की रखते हैं तो कॉमेंट शिक्षम ने बताईएगा फर्स्ट पेपर आपके साथ जरूर शेयर किया जाएगा एक्जाम डेट जो है 24 ऑफ दिसेंबर 2023 में आज को ही एक्जाम हुआ था आर्टीचर के लिए बहुत अच्छे से क्वेश्ट पेपर आये हुए थे निगेटीव मार्स तां तो जब निगेटीव मार्स हैं तो कुछ भी कष्ठन से जो भी ड्वी डाउट फुल रहोंगे तो होप साथ ने टâu फो आप ने टेच हो पारी हूं उनके बारे में मैं आपको एक्स्प्लेंज जरूर करूंगी और आप डिटेल से अच्छे से पूरे महा मेरा थन टाइप एक एक क्वेश्चन का इलिबरेट आंसर चाहते हैं तो तीन घंटे की क्लास्स होई थी वह क्लास्स आप लाइब होई हैं लाइब में जा अगर्डर्ण के साथ ही साथ यह जो एक्जाम हुआ था इमारे टीटी आर्ट उनके भी बिलकुल डिटेल क्लास्स होई हैं यहां तो बस मैं कुश्चन सबके साथ शेयर कर रहे हूं तो आप लाइब सेक्शन में जाहिए का लाइब क्लास्स देख सकते हैं अगर आपको डि जहांगीर's period were highly illuminated in gold and ambleached with flora and fauna are called जहांगीर के शाशनकाल में चित्रों की क्यारियां सुनहरी रंगों फूल पत्तियों से सुसज्जित की जाती थी उन्हें हाशिया कहा जाता था जिसोसल सिस्टम ऑफ हडपा वाज हडपा की सामाजिक विवस्था कैसी थी तो इस questions में अभी most probability मैं श्योर नहीं हो पा रही हूं लोगों ने कहा है कि बी करेक्ट हो जाना है सी करेक्ट हो जाना है एक करेक्ट हो जाना है देन आंसर सांदे तक का वेट कर लेते हैं ठीक क्योंकि गलत एंसर कराने का कोई फायदा नहीं है अभी स्टुडेंट्स एक्जाम दे कर आए हुए तो बहुत एक्साइट होकर की मेरे वीडियो देख रहे होंगे और यहां पर मैं रॉंग करा दूंगी और एक्जाम जब एंसर की आ जाएगी तो बड़ा इशू हो जाए पूछा जाएगा नामग चित्र जिस दक्षणी शाली में संबंदित है उनको क्या कहा जाएगा राग हिंडॉला यह आपको एहमद नगर में चित्रित देखने को मिलेगा अर्बक्स डेकोरेशन आफ दोम्स इन पेंटिंग ओफ राग हिंडॉला पॉर्ट्रेश ओफ इंफ्लेंच्ट राग हिंडॉला जो है पेंटिंग उनके गुंबदों में बेल बूटें सुसजित की गई है जिसका प्रभाव देखने को मिलेगा फार्सी शाले का बोश्टली स्टुडेंट ने इनका ए भी अंसर किया है कुछ ने भी अंसर किया है तो इस क्वेशन में मैं शियोर हूँ कि भी ही करेक्ट होना है बट एंसर की आने तक का वेट करते हैं ठीक है नेक्स्ट दा पेंटिंग जहांगीर होल्डिंग दा पिक्चर अफ मैडोना वाज दा क्रियेशन ओफ जहांगीर मैडोना के तस्वीर पकड़े हुए नामक चित्र ये चित्रकार कौन कहे जाएंगे आर्टिस्ट अबुलहसन हडपा फ्लोरिज्ड ओन दे बैंक ओफ रिवर किस नदी के तड़ पर हडपा संबंदित है हडपा इस लोकेटेड इन रावी नदी रावी रिवर कोई कुश्चन आपको हैसन लग रहा है बहुत डिफिकल्ट है नो डाउट कुश्चन बहुत नहीं है तो टाइम क्या है इस गुफा का 200 से 300 BC से BC से AD तो यह गुफा नंबर 9 और 10 कहा जाएगा फिर गुफा नंबर 16 और 17 का जो टाइमिंग है वह 350 AD से लेकर 475 के अभी 500 AD है फिर 1 और 2 सबसे लिटेश्ट नवीन कहा जाएगा तो इनका टाइमिंग कहा जाएगा एक्ज 28 छटी से साथ यह सताब दी तो most probability A और B करेक्ट होने की chances हैं तो देखते हैं इनका भी answer कियाने तक का वेट करते हैं कि कि मैंने शुरू में ही कहा अभी ऐसे बताना सही नहीं है जो doubtful questions है निमलिखित में से following which of the following is not a पहाडी सब स्कूल निमलिखित में से कौन सा पहाडी शैली का चित्र पहाडी शैली के पार्ट नहीं है which of the following statement on the हडपा civilization is correct कौन सा कतन सिंदुगाटी सब्धिता के बारे में सही नहीं है sorry सही है really sorry सही है वे पशुपती की पूजा करते थे ठीक पशुपती वास वैनिश्ट बाइदेम the emergence of the मेवाड school of associated with a set of रागमाला पेंटिंग पेंटे इन चावन in 1605 AD by artist name मेवाड की सैली में चावन रागमाला किसने चतुईत किया था 1905 में ये तो आपके UGC net 2018 का ही कोश्चन उठाके रखा गया है तो सहाब दी निशार दिन मनुहर भीकम नानाराम जगनात ये मेवाड शाली के कलाकार हैं right answer is C. निशार दिन which was the only city of the हडपा civilization without fourth faction सिंदुगाटे सभथा में जो किल्यवंदी के साक्षय अभी जो महा मेरतन मैंने classes लेते उसमें बताई थी चन्धुदड़ू नहीं है मतलब चार दिवारी the sculptures of देव प्रशाद रॉय चौधरी statue triumph of labor one of the most important done by 1959 in मरीन अबेच जैने and 1954 नगमा so which one is the right answer according to options तो इसमें human figures को totally included किया गया कि कितने थे मुर्थिकाद देव प्रशाद रॉय चौधरी ने जो मुर्ती बनाई थी उसमें कुल मानोकृतिया चार रही थी और सांधाल family का भी पूछा गया है तो सांधाल family में भी चार ही है dog को add करके बट यहां पर only human figure पूछ लिया गया तो only human figure में तीन कहा जाएगा dog को skip करने के बाद बहुत अच्छे questions थे हैं और जुकली question यहां पर फ्रेम्ड किये गया है copy paste नहीं किया गया है mostly question को the mughal miniature styles of painting developed continued till मुगल लगु चित्रकला की शाली का development हुआ था exact time मैं आपको बताया था ना 1552 1857 तो बताए कितना हुआ सोलवी से 19 भी थ्री सैलियां parallel चल रही थी मुगल, राजस्थानी एंड दक्कने स्कूल 16-19 14-17 शती के आन तक with which color was the first drawing done in Ajanta Ajanta चित्र में प्रथम प्रिखांकन किस शाली किस color से हुआ था तो Indian red गेरू colors the main technical features of wash painting तो आपने BFA MFA में इतना practical किया है कि यह सारे questions तो आप बस यूँ ही करके आ गए होंगे वैसे तो मैंने पढ़ा रखा है फिर भी वर्श चुत्रड की प्रमुक जो टिकनीक थी वो बार बार अपने according मतलब colors को बाबा से wash करना color washed which of the mediums does not have sufficient binder इन में से कौन पर्यापतर बंधक का यूज़ कुछ लोगों नहीं आप एक्रेलिक करा दिया है अक्रेलिक कैसे हो जाएगा आप एक बात बताईए आपने practically BFA में ही किया होगा BFA first year में हम लोगों को क्या सिखाया जाता है जो यह होते हैं ड्राइपेश्टल ड्राइपेश्टल में binder का यूज़ नहीं होता है और यह question आपने बहुत बार पढ़ भी रखें तो यहाँ पर आप कहेंगे कि मैं मैं oil color क्यों नहीं हो सकता है तो देखिए इसका मैं logical theory आपको share कर रही हूं मैं यह assume की हूँ अभी तो answer की आई नहीं है ना तो oil color होगा क्योंकि यहाँ पर oil में दो lincid और terpentine का role होता है acrylic colors में water बंधक होता क्या है binder क्या होता है तो यहाँ पर water और oil दोनों करते हैं mostly acrylic में लेकिन जादा जादा प्राक्टिकली हम लोग वाटर कलर ही यूज करते हैं लेकिन नेक्स्ट वन ड्राइपेश्टर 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 एक चौक की तरह होता है most probability every student ने बीएफे फ़स्ट येर में ही यह प्राक्टिकली किया होगा यह फिर बीए फ़स्ट येर में बीए फ़स्ट येर का तो मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि मैं तो अल्रेड़ी बीएफे की हूँ तो मैं अपने लेविल के कॉर्डिंग बता रही हूं बीएफे मे इसलिए मेरे अकॉर्डिंग नहीं लग रहा है क्योंकि पेश्टर में भी यहां पर ऑइल का ही और से ही बाइंडिंग की जाती है यह प्राक्टिकली आप बच्पन स्कूल टाइम में यूज कर रहे होते हैं क्रियों जिनको कहते हैं तो इसके अकॉर्डिंग राइट आंसर और सी होना चाहिए और मुश्टली एक्जामनर भी देखेगा सी ही करक कराएंगे क्योंकि थियोरीज में थियोरीज के कॉर्डिंग मैंने आपको एक्स्प्लेइन कर दिया और प्रैक्टिकली भी सी होना चाहिए वार्ट सुट भी प्रैक्टिश्ड फर्ष्ट टू लर्न बेसीक फॉर्म ओफ विज्वल आर्ट फॉम दे बिग्निंग दिश्य कला में मोल रूप से आरम तो जब आप पहली बाद पेंटिंग्स बनाना शुरू करेंगे तो फर्ष्ट ली मैं आपको अगर ऐसे डेमोंस्ट्रेशन डेमो दोंगी तो पहली ही कहूंगी ना कि विट अच्छा रहा था यह कॉपीपेस्ट वाला कोशन नहीं है नया ही फ्रेम किया गया लेकिन आपको पढ़ा भी रखा है अजन्ता में पद्मपानी बोदिसत्वा के जो कबूतर के कलर से उनके ग्राउंड तो वह कहे जाएंगे वाइट एंड ब्लू राइट आंसर इस सी इस दे नॉलेज और पर्स्पेक्टिव इस गेंड डिष्यकला अधियन में परिप्रेख्शे पर्स्पेक्टिव का ज्यान होता है विद थे हल्प उफ रूफ इंड पर्द्व प्रेंड इंडरी पोर्ट्रेट इस पेंटिग कर्दिग ब्राइट इस पइंजरी यह जाने different different forms and different different statements लाग यह भी सेम ऐसे खुशन है अगला खुशन देखिए इन विच आफ दीज केव इस दीज केव इस देर ए स्कल्प्टर ऑफ त्रीमूर्थी इन में से किस गुफा में त्रीमूर्थी को कैप्चर किया गया है त्रीमूर्थी आपको देखने को मिल जाएंगे अलिफेंटा केव में विच रिलेजियन हैड बिकम पॉपलर इन मेनी पार्ट ऑफ विश्टर्न नौर्थर्न एंड सेंट्रल इंडिया 16th सेंचुरी एडी एस पर भक्ती मोमेंट भक्ती मिंशन किया गया है तो आपको भक्ती किसमें देखने को मिलेगा भक्ती धर्म आंदोलन वैशनो धर्म में ठीक है इस क्वेश्टन का भी आंसर की आने तक आप वेट कर लीजे कहीं सी यह कॉपी-पेश्ट वाला तो क्रिश्टन है नहीं हाँ इंडिया सोसाइटी ऑफ औरिएंटल आप भी अच्छे से जानते है सती वाली पेंटिंग्स पर पहला अवर्ड मिला था वह भी 500-500 रुपय का और राम किंकर भाय सिष्टर निवेदिता तो मोश्टली इस क्वेश्टन का भी आंसर देना 100% ट्रू नहीं होगा क्योंकि संस्थापक थे गगनेंद्रनात टैगोर तो देखते हैं इस विच गेन अनिमल्स हैज बीन सोन ओन दे राइट साइड ऑफ दे डिजंट ऑफ गंगेज गंगा ओतरडवाली यह आपका दो हजार बाइस का यूजिसी नेट का पूछा गया क्वेश्टन है एलेफंट जो फाइफ देकर के क्वेश्टन पूछे गया थे यह वह वाले पढ़ा भी रखा है आपको ऐसा कोई क्वेश्टन नहीं था जो मैं पढ़ा ही नहीं होंगी बस कुछ डॉटफुल को छोड़कर विच आप दे फॉटफुल कोश्टन भी मैंने पढ़ा रखा है बट ऑप्शन में आपके नहीं है तो देखते हैं एंसर की तक का नॉट फंडा मेंटर ऑफ आप डिवाइदे इंटू तू पर्ट्स एलमेंट्स ओफ एपर सेकंडरी फ्रिंसिपल ऑफ आफ एलमेंट्स ओफ आउर्ट लाइन कलर्श टेक्श्ट्च्चर शेप स्पेस और फॉर्म प्रिंसिपल ऑफ आप यूनिटी हार्मनी बैलेंस एंफिस ब्रद्धी नहीं है पर्सपेक्टिव मैन वुमेन एंट्री अल्सों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट काफी बार आपके साथ हमने शेयर भी किया है च्छाया चित्र च्छापा चित्र कहेंगे प्रिंट मेकिंग नेक्स्ट मैन वुमेन एंट्री लक्षमण गौड की फेमस है प 500 तू 628 सबसे नवीन लिटेश्ट है ना एडी है 600 एडी राइट एंसर इस मोचली 628 याट मेंज साथवी शतापती विच पहाड़ी सब स्कूल ड़्स दपेंटिंग राग मेक बिलॉंग टू लगू चित्र राग मेक किस शाली से किस पहाड़ी शाली से संबंधित है राजपूत में अच्छा पेंटिंग वर पेंटेड ओन राजपूत वैसे तो देखे वसली होना चाहिए था बट आप्सन में वसली नहीं है तो मोचली आप मोच प्रोबैबिलिटी डी इस दे राइट एंसर एकॉर्डिंग टू मी हस्त निर्मीत कागस पर नेक्स्ट विच स्कूल डस दे पेंटिंग चौगान प्लेयर्स बिलॉंग टू दाना भार्टी का है चौगान खेलते हुए राजकुमारी जोद्पू शैली नेक्स्ट मुगल मिनियचर पेंटिंग श्टाइस रिजडन जैनेट दूरिंग दे रेजन्स मुगल लगू चित्रकला शैली के कलात्मक शिखर देखा जा सकता है किसके शाशनकाल में यह कॉश्चन काफी बार आपने अटेंड किया है जहांगी टाइम डूरेशन राइट दे अर्ली मुगल श्टाइस ऑफ मिनियचर पेंटिंग वाज इंफ्लेंच बाइट इंडिजनियस थीम्स एंड श्टाइस अलोंग विथ प्रारंबिक मुगल लगू चित्रकला शैली पर देशिये विसे वस्तू और चित्रकला शैली का सबसे जादा जो प्रभाव रहा थ वह फार्सी का था क्योंकि मुगल इस दा रूट आफ फार्सी या फिर पर्शियन वाट इस प्रॉसस ऑफ रिपिटेडली वाशिंग दे कलर्स विद वाटर इन पेंटिंग इस काल तो आपको देखिए यह कोश्चन मोशली टाइम रिपिटेडली मतलब रिपिट भी किया कुश्चन है अभी आपने वाश टेक्नीक वाला किये यह से केंडरी आप फिर से देख रहे हैं बस स्टाइल टेक्नीक थोड़े डिफ्रेंट है चित्र निर्मीत में जल से बार-बार रंग को धोना कहा जाता है उस स्टाइल टेक्नीक को वाश चित्र विच आप दो हर्मिका के बाद यश्थी और छत्रावली तो यह आपको देखने को मिलेगा इस्तूप में इस्तूपाज में सो राइट अंसर इस डी क्योंकि नहीं मेंशन कर दिया गया है दा मीडियम और पद्मपानी पेंटेड बाई नंदलाल बसू नंदलाल भूश द्वारा चित्रि पेंटिंग प्रोजेक्ट अंडर टेकन डूरिंग साजहां जरेजन वास सबसे अधिक सम्रित लुभावनी योजना जो एक असाधार पांडुली पी है शाजहां के शाशनकाल की तो आपको पता है कि रजमा ये तो बहुत एजी क्वेशन आप लोग के लिए रहा होगा अधिशनामा इंक्लूड़ेड शाजहां टाइम डूरेशन विच आप फॉलेंग इस दर पीरियड ओफ के नंबर ऑफ अजंता निम्लिखित में से अजंता की गुफा संख्या नौ का समयकाल बताना है तो गुफा नंबर नौ इसली आपकर सकते हैं 910 का जो टाइम है 200 B.C. to B.C. to 300 A.D. So according to me here the right answer is which one? दृतिय शताब्दी इसापुर्वा ठीक है? Secondary. हुमायू ब्राग बैक टू पर्शन आर्टेश्ट विथ हिम विन ही रिजन्ट पावर्स इन इंडियन दे वर भारत में 1555 इस्वी में साथ अमार के दरबार से दो कलाकार लेकर आया थें मीर से अदली एंड अब्दू समध किसने लाया? हुमायू ने. इन में से कलाभवन शांतिनिकेतन में 1922 इस्वी में as a teacher ये भी ये जैसे नेट में अलरड़ी पूछा गया आपकी यूपर टीजिटी में भी पूछा गया रिपिटेट कॉशन नंदलाल बसू दे इंड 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 पेंटिंग आफ अर्थन जार इस मैट विद यूजड चुन्दुगाटे सब्वता में निर्मी जो अर्थन वायर से जार मिले हैं वो किस में बनाए गया थे हैं कुम्ब की चौक पर इन में से किस रंग में फिक्सर फिक्सेटियों का यूज़ करते हैं ड्राइ पेश्टर्स मिनेचर पेंटिंग इन कांगड़ा रिजन फ्लोरीज अंडर दर पैट्रोगर्स ऑफ कांगड़ा छेत्र में लगू चित्रकला पल्लवीत एक विशिष्ट शाशक राजा संसाचन्र इन इसटेल लाइफ इसटडी विश्टेल राउंडश जब आप इसटेलल लाय बना रहे होते हैं तो विश्टेल राऊंडश कव शो करते हैं और ऑप्ड़ is brought about by इस तेले में आपजेक्ट्स में इसस फिलाइफ में गुलाई गुलाई लाने के लिए लाइटन शेट का सबसे बड़ा रोल पतीना इस दा कैमेकल रियक्शन यह यूपी पीजीटी आपके लाश्ट यह पूछा गया था तो यह आपके मूर्तिकला का पार्ट हो गया टाई एंड डाई यह कपड़े पर किये जाते हैं वोश वोटर कलर से एंसर इस देखने को आपको मल जाएंगी कृष्णा लाफ्टिंग माउंड के लास इस ए मुगल मिनियाचिर फॉर्म ऑफ मिनिस्क्रिप्ट गोवर्धन परवत उठाय कृष्ण एक मुगलिया चित्र एक पांडू लिपी है जो चितरीत किया गया था राइट एंसर इस हरी वन्स पुरान विच आपड़ फॉर्लइंग इन्स वैले साइट इस प्रेजेंट ली इन पाकिस्तान सिंदुगार्टी सब्वता में इस्थल वर्तमान पाकिस्तान में अवस्थित है पाकिस्तान इन इंक्लूडड हरपा क्योंकि आपको ये भी पता है आलमगीर पूर इडन नदी के किनारे मेरत में हैं लोथल है भुगवा नदी गुजरात में काली बंगा राजस्थान में है हनुमानगर राजस्थान विच आपड़ फॉलोईंग इस नौट दक्षनी स्कोल सबस्कोल निमलिखित में से कौन सा दक्षन शाली का पार्ट नहीं है मालवा इस इन दे कलेक्षन ओफ नेशनल म्यूजियम न्यू डेली इस मैड ओफ हडपा में पाई गई पुरूज धर्ण मूर्ती जो राश्ट्य संग्राल है नई दिल्ली में संग्रही थे किस पत्थर से रिप्रेजेंट की गई थी रड़ सैंड श्टोन इनका साइज पूश लिया है 9.2 इंटू 5.8 इंटू 3 सैंटी मीटर नेशनल म्यूजियम में एक्जबेट है विच ओफ दीज इस मिक्सचर ऑफ इंडियन एंड यूरोपीय इस निनल्खित में से भारती प्लस यूरोपीय शाले का मिक्ष्टर मिक्ष्टर कहा जाएगा कंपने स्कूल चोला पेरियेड नत्राज इस्टाचू पेरियड से चोलकाली नत्राज की मुर्थी यह आपके 12 बारवेश इताब देगे कही जाएगे 12 एडी सैंटूरी एडी नेक्ष्ट विच म्यूजिकल इंस्टूमेंट्स इस इन दे हैंड ऑफ गनेशा इसकुल्प्चर मैट बाई दर इसकुल्प्चर पीवी जानकी रमन एंड क्रियेड ऑक्साइड ताबवा मुर्थिकार पीवी जानकी रमन जो रिफेजर टिकनीक के लिए पॉपुलर है इन्होंने गड़ेज के हाथ में जो दिखाएं हैं वो पिक्चर भी मैंने आपको शो किये थे होगा उसमें देखे होंगे वीना लिये हुए हैं आज गिटार टाइप ठीक है वीना इनमें से रेखाओं द्वारा परिपक्त किया जाएगा इसकेचिंग को अजन्ता केव आर सैचुएटेड ओन दे बैंक ओफ विच रिवर अजन्ता की गुफाएं किस नदी के किनारे हैं बगहौरा रिवर विच ओफ दे फॉलेंग हैस नॉट बीन सेंटर ओफ कंपनी स्कूल निम्लिखित में से कंपनी शैली का केंडर नहीं है लखनौ इस नॉट पार्ट ओफ कंपनी स्कूल बाकि ये तीनों आपको देखने को मिल जाएंगे नैंटी फॉर्टी त्री पेसी मानक ने इसका डिस्कवर किया विच ओफ दे फाइनेश्ट मैनस्क्रिप्ट इल्लेश्ट्रेटेड इन पाल श्टाइल्स पाल शैली की सबसे सर्वशेष्ट अस्तर सहस्त्र का प्रग्या पार्मिता तीसरी शती इसापुर्व नागर्जु लेखक हैं जिसे 18-20 अदापदी में चित्रित किया गया और पालशैली में सबसे ज्यादी इन इस ग्रंद को चित्रित किया गया था श्र्वा बेंगौल श्याली का एक बेश्ट करेक्टरिस्टिक क्या कहा जाएगा बेंगौल शैली इस बेरी पॉपुलर वह टेक्नीक वर पहाड़ी प्लस मुगल बहुत इंक्लोडेड क्योंकि इनको समन्नेवादी शैली के कलाकार कहे जाते था उससे भी आप लोगों ने लॉजिक योज किया होगा तो करेक्ट हो गया होगा गोल गुंबद इस सैच्टेटर इन गोल गुंबद जो है यह बीजापूर का है आदिल किया जाता है तो ना तो गड़ित ना ही विज्ञान ना ही भासाएं कला को सभी विस्यों के साथ आप कंपोश्ट कर सकते हैं आर्ट कैन इंटेग्रेटेड विद आल सब्चेप्स साइंस में भी आपको आर्ट देखने को मिलेंगी एंड हर एक सब्चेक कंप्यूटर में मै कहां जाता है तो मुश्ट प्रबैबिलिटी एक्वार्डिंग टू मी पेडगोजिकल टूल्स कहेंगे क्योंकि आर्ट जो स्टार्टिंग पेडगोजी सीखने का एक डिटेमिनेशन बताता है तो राइट एंसर की आने तक का वेट कर लेते हैं ठीक है तो होपलेस ना होई कियेगा जिन्होंने कुछ और अंसर टच किया है मुझे तो यकीन है जिस कोशन में आप डाउट फुल रहोंगे आपने टच भी नहीं किया होगा क्योंकि मैं खुद अल्रेडी समझ सकते हूं निगेटिम मांग जहां पर होता है वहां पे कोश्चन को बहुत सो समझे टच क किसके विकास में मदद करती हैं तो यह कोगनेटिव अफेक्टिव एंड साइको मॉटर आपने ब्लूम टेक्स नौमी पढ़ी होगी ब्लूम टेक्स नौमी यूजिसी नेट का जो तैयारी कर रहे होंगे स्टुडेंट मोशली उन लोगों ने पढ़ रखा होगा तो क्या ह होता है इस तरह का होता है पहले होता है कोगनेटिव मतलब मेंटेल अबिलेटी फिर उसके बाद माइंड से जो चीजें सीखी जाती है फिजिक और उसके बाद जो है साइको मोटर साइको मोटर जो साइको मोटर लाइक फिजिकल और अफेक्टिव जो आपको एफट करती है तो इनका लेविल यहाँ पर होता है तो ब्लूम टक्सोनोमी जो होती है उन थियोरीज को यहाँ पर फुल्फिल किया गया था नॉलेज कॉम्प्रेहंसन एवैलेशन राइट तो यह संग्यानात्मक मनोल विश्टर यह कुष्टन मुझे बढ़ा अच्छा सा इसलिए लग गय लाइगा और यह टीचिंग का कुश्चन है नेक्स्ट वाइल एंगेजिंग विद आर्ट्स दलर्न दस नॉट गो थ्रो कला से जूरते समय सिक्षार्थी निमलिखित में से नहीं गुजरते हैं रोटेट लर्निंग पे वो फोकस नहीं करते हैं क्योंकि रोटेट स्कूल टाइम में 1st Stage वाले स्टुडेंट को सिखाया जाता था लाइक प्रीनरशरी टू स्टाटिंग फिर स्टूर हो जाता है प्राइमरी के बाद अंडरस्टेंडिंग लेविल अंडरस्टेंड लेवल 1112 वाले स्मार्टी स्टुडेंट फिर रफ्लेक्तिव लेवल कॉन लेविल कला सिक्षा में नवीन निव कैसे रखी जाती है विशेशकर प्राथमी किस तर पर तो ये भी आपका teaching aptitude का question है जब मैं UGC net की preparation कर रही थी तियारी कर रही थी तो ये सारे questions वही के frame उठाके रखे गया है तो देखिए क्या किया जाता है जब भी आप primary level पर हो तो आप psychomotor का यूज करते हैं development में तो most probability right answer is A होना चाहिए examiner के मेरे कोड़ी बड़े examiner के creative expression कह सकते हैं क्योंकि art mention कर दिया गया है लेकिन art creative तब होगा ना जब आपको फुल्फिल्मेंट होगा knowledgeable यहां पर कला के सिक्षा की नीव कैसे रखनी है यह पूछा गया है तो नीव रखनी है जो वह psychomotor skill motor skill पर यहां पर असनात्मक का भी most probability chances है तो दोनों को मैं रखती हूं options में answer की आने तक कर लेते हैं next which others material has been used besides red and stones red sandstone constructed कुतुब मिनार वाला बिल्कुल proper history में आपको पढ़ा रखी है like three or four stories building जो है वो माबल से create की गई थी फ्रियो साथ तुगलक ने करवाया थे the painting songs in the pictures of black on the birds rest painted by the artist Mansoor उस्ताद Mansoor द्वारा चितर तस्वीर वक्षी विश्राम अड़े पर तो यह उस्ताद आप मनसूर ने बनाया थे यह almost आपको KVS exam में भी पूछा गया question था NVS exam में भी पूछा गया question था तो देखिए यहां EMRS में भी पूछ लिया गया EMRS में मैंने आपको बोला था शुरू से ही कि KVS ने आपको यह उस्तिक होगा क्योंकि जो यह मसूर थे मोचली रिलिस्टिक फॉर्म बेज़ पेंटिंग करते थे और नैचुरल पेंटिंग करते थे फूस मैरीज प्रॉसेज इस सोन अन इन इस पेंटिंग तो बस आपको यह अला question देखके ही याद आगे होगा पिक्चर देखने के बार कि शादी किसकी दाराशिको की वाराथ तो which one is the right answer A is the right दाराशिको की वाराथ फास्टिर प्रेजेंटिंग पद्मपानी बोदिसट्वा इंदा फ्रैस्कु अजन्ता प्रैस्कु शैली में प्द्मपानी बोदिसट्वा के भंगी मा कैसी है त्री मोमेंट दिख रहा है तो इनको कहा जाएगा त्री भंगी मुद्रा में त्री भंगी पद्मपानी वोजी सत्वा त्री भंगी और अति भंग चोड़ नश्टी का नट्राज बिच अधर्स एनिमल बिसाइड्स दहौर्स बुल एंड एलिफेंट और डिपिक्टेट ऑन अबकस ऑन ऑफ दे लॉइन कैपिटल उसमें साण हाथी के घोड़ा के अलावा आपको और कौन सा जानवर देखने को मिलेगा तो यह ना जाने कितनी बार हमने आपको पढ़ा रखा है इसका पोजिशन डिरेक्टले से पूछा गया था बनाया किसमें गया है तो यह ब्रॉंज में बनाया गया है लॉश्ट वर्क्ष टेक्नीक में सो हीयर दराइट आंसर इस सी सोरी डी कांश है चान बीबी प्लेइंग पोलो, दक्कनी मिनियच्यर पेंटिंग बिलॉंग तूँ, दक्कनी मिनियच्यर जो है पोलो खेलती हुई चान बीबी, यह है गोलकुंडा का, और KVS एकजाम में इंसे रेलेटेड यह कोशन पोश्च लिया गया था न की चान बीबी है कौन, तो चा ब्रॉंज नट्राज इस होल्डिंग ए डमरू इन हीज अपर राइट हैंड वाट इस दा होल्डिंग इस हीज अपर लाफ तो मोश परबाबिलिटी स्टुडेंट्स ने इनका एंसर किया होगा अगनी आग सही होगा यह आपका KVS वाला क्वेशन उठा के रख दिया गया है KVS में जो पोचा गया था सहाबदीन ने बनाया है ना मारू रागनी और मारू रागनी में इन्होंने क्या किया रागनी को पहले और मारू को पीछे कर दिया है तो confused नहों यह वही वाली पेंटिंग्स है How many human figures are depicted in the sculpture Santhal family in time duration 1938 तो पुछा गया है कितने forms है तो human figures पूछा गया है सांथाल परिवार में मानो करेतिया वैसे तो total 4 हैं लेकिन only human figures father, mother husband wife और उनका एक बच्चा है तो तीन है और अगर बात किया जाए डॉग अगर पूरा पूछ लिया जाता संपोड़ सांधाल family में तो चार हो जाते हैं बट यहां पर only mention कर दिया गया है कि मानो आकरितिया तो मानो आकरितिया तीन है सो फाइनली congratulations everyone hopes आपके exams बहुत अच्छे हुए होंगे EMRS के EMRS के मुझे बताइएगा कि आपने 80 questions में कितने questions correct की हैं उसके according में आपको cut-off share करूँगी और first paper से related अगर आप videos देखना चाहते हैं तो after answer की मैं first paper भी आपको share कर दूँगी और अगर आपको यह PDF चाहिए तो मेरा telegram join कीजिए telegram की link आपको मेरे इसी YouTube चैनल के description में मिल जाएगा आपको telegram पर यह PDF मिल जाने वाली है thank you so much everyone all the very best please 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 यह comment करना बिल्कुल न भोलें कि आपकी कितने questions correct हुआ हैं मैं बहुत excited हूँ और उसके according आपके cut-off को judgment करोंगी thank you so much once again and all the very best don't be feel sad जब तक paper ना आए ज़्यादा परिशान होने की ज़रूत नहीं है answer की तक का आप लोग वेट कर लें क्योंकि YouTube पर बहुत सारे चीज़ें है theoretical based कराई हैं जो भी doubtful रहे थे मैं आपको बता दिया यह doubtful है क्योंकि अगर मैं यहां करा देती practically 1% तो आपका mind frame हो जाता बाद में answer की आने के बाद फिर आप blame कर देगी मैं आपने गलत बता दिया था इसलिए answer की तक का वेट कर लेते हैं after answer की मैं फिर से आप बाद शेक्शन में जरूर बताएं कितने questions correct हुए हैं कितना आपने अटेंड किया है क्योंकि negative marks था तो hopes हो आपने सारे अटेंड नहीं किया होंगे कुछ five two